ऑनलाइन क्लास में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं प्रवीण कुमार चंदेल, सहायक आचार्य वनस्पति शास्त्र, राजकीय महाविद्यालय बाड़मेर। आज का जो हमारा टॉपिक है वो बीएससी पार्ट फर्स्ट के विद्यार्थियों के लिए है, जो उनके विषय वनस्पति शास्त्र के प्रथम प्रश्न पत्र शैवाल, लाइकेन एवं ब्रायोफाइटा से संबंधित है। आज का हमारा जो टॉपिक है वो है general characters and life history of Chlorophyceae and Charophyceae. वर्ग Chlorophyceae एवं Charophyceae के सामान्य लक्षण एवं उनकी जीवन इतिहास के बारे में टॉपिक है। ये टॉपिक जय नारायण विश्वविद्यालय के पाठ्यक्रम अनुसार इस प्रश्न पत्र की इकाई प्रथम में शामिल किया गया है। सामान्य लक्षण वर्ग Chlorophyceae की बात कर रहे हैं कि उसमें कौन-कौन से ऐसे लक्षण हैं जो सामान्य रूप से पाए जाते हैं। वर्ग Chlorophyceae में लगभग 425 वंश तथा 6500 जातियां हैं। इन शैवालों में क्लोरोफिल ए तथा क्लोरोफिल बी अपेक्षाकृत अधिक मात्रा में होता है, जिसके कारण ये गहरे हरे रंग के होते हैं, इसलिए इन्हें हरित शैवाल या ग्रीन एल्गी कहा जाता है। तो पिगमेंट के या हम वर्णकों के आधार पर कह सकते हैं कि जब क्लोरोफिल ए एवं क्लोरोफिल बी दोनों साथ में पाए जाएंगे तो जो रंग है शैवालों के अंदर वो हरा दिखाई देता है, इसीलिए हम इनको हरित शैवाल या ग्रीन एल्गी कहते हैं। इस वर्ग के अधिकांश शैवाल अलवण जलीय फ्रेश वाटर होते हैं। कुछ शैवाल लगभग 10% समुद्री शैवाल हैं, तो बहुत कम मात्रा में ही हरित शैवाल या ग्रीन एल्गी मेराइन होती हैं। अलवण जलीय जातियां झील, तालाब व गड्ढों में पाई जाती हैं। अधिकांश समुद्री जातियां उष्णकटिबंधीय सागर ट्रॉपिकल सी में ही सीमित हैं। अल्वे अल्वेलेल्स तथा साइफोनेल्स गणों के सदस्य मुख्यतः समुद्री हैं। तो ये दो ऑर्डर दे रखे हैं और जो मॉडर्न क्लासिफिकेशन के हिसाब से हैं, अल्वेलेल्स और साइफोनेल्स। तो इनके जो सदस्य हैं वो अधिकांशतः मेराइन हैं या समुद्री हैं। यद्यपि ये शैवाल प्रमुख रूप से जलीय हैं, परंतु कुछ जातियां भूपृष्ठीय सब एरियल आवासों में भी पाई जाती हैं। अनेक शैवाल मृदा वनस्पतियों सॉइल फ्लोरा के मुख्य अंग हैं। तो ये देखा गया है कि ये टेरेस्ट्रियल भी हैं, कुछ डैम्प सॉइल नम मृदा के ऊपर भी पाए जाते हैं। प्रोटोकोकस, टेंटिपोलिया आदि अधिपादपीय हैं, एपिफाइट्स हैं। तो ये जो आपका प्रोटोकोकस है और टेंटिपोलिया है, ये दूसरे वृक्षों के ऊपर सर्वाइव करते हैं, उस पर जीवित रहते हैं, अधिपादप के रूप में पाए जाने वाली जाती हैं। नम व छायादार आवासों के वृक्षों की छाल में पाई जाती हैं। तो ये वृक्षों की जो बार्क होती है, छाल होती है, उसके अंदर आपको मिलेगी टेंटिपोलिया और प्रोटोकोकस।
कुछ हरित शैवाल जैसे क्लेडोफोरा, कैरेशियम आदि अनेक प्रकार के जंतुओं के ऊपर अधिजांतो एपिजोइक के रूप में उगती हैं। तो हम लोग हमने जो एल्गी के हैबिटेट या हमने आवास के बारे में बात की थी कि एल्गी कौन कौन से आवासों में पाई जा सकती है तो हमने उसमें अलग अलग बात की थी कि एपीफाइट हो सकती है और दूसरे पादपों के ऊपर पाई जाने वाली हैं, जैसे आपको इसमें नाम दिया गया है प्रोटोकस और टेंटिपोलिया। इसी प्रकार से हमने बात की थी कि एपिजोइक हो सकती हैं तो क्लेडोफोरा और कैरेशियम, कैरेशियोप्सिस की कई जातियाँ ऐसी हैं जो दूसरे जानवरों के ऊपर पाई जाती हैं। इस वर्ग के कुछ एक कोशिकीय शैवाल जैसे क्लोरेला अन्य वनस्पतियों की कोशिकाओं में अंतःपादपीय एंडोफाइटिक रूप से पाए जाते हैं। तो आवास की दृष्टि से हम ये देख सकते हैं कि एंडोफाइटिक जो उदाहरण है वो आपका क्लोरेला है, जो अगतिशील या अचल एक कोशिकीय हरित शैवाल हैं। क्लोरोकाइट्रियम लेमनी और रोडोक्राइट्रियम सेफेलोरस आदि हरित शैवाल परजीवी हैं। तो हमने पैरासिटिक एल्गी के बारे में भी बात की थी कि सेफेलोरस वायरसेंस है जो red rust of tea coffee and pepper काली मिर्च के ऊपर रेड रस्ट या लाल कीट रोग फैलाता है। तो इसमें आप देख सकते हैं क्लोरोकाइट्रियम है, रोडोकाइट्रियम है और सेफेलुरस है। तो ये परजीवी के उदाहरण हैं। सेफेलुरस चाय में रेड रस्ट नामक रोग उत्पन्न करता है। क्लोरेला की कुछ जातियाँ उष्ण स्रोतों में पाई जाती हैं, हॉट स्प्रिंग्स में पाई जाती हैं। क्लेमाइडोमोनास येलोस्टोनेंसिस, तो येलोस्टोन जो नेशनल पार्क है अमेरिका के अंदर, उसके अंदर जो हॉट स्प्रिंग्स हैं, गर्म पानी के स्रोत हैं, उसके अंदर ये एल्गी पाई जाती है, क्लेमाइडोमोनास येलोस्टोनेंसिस। वह हेमेटोकोकस निवेलिस, जैसे हमने क्रायोफिटिक एल्गी के अंदर बात की थी कि जो रेड स्नो है या लाल रंग के जो बर्फ़ दिखाई देती है तो वो हेमेटोकोकस निवेलिस के कारण दिखाई देती है। तो हेमेटोकोकस निवेलिस बर्फ़ से ढके हुए पर्वत शिखरों पर उगती है। कुछ हरित शैवाल कवक के साथ मिलकर लाइकेन भी बनाती है। तो सिम्बायोटिक एल्गी के अंदर भी देख सकते हैं कि हरित शैवाल कवकों के साथ में सिम्बायोटिक एसोसिएशन बनाती है और लाइकेन कहलाती है। तो इस प्रकार से हम ये जितने भी उदाहरणों की बात की हमने, ये सभी आपके Chlorophyceae के हैबिटेट या आवास के बारे में जानकारी देते हैं। Chlorophyceae वर्ग की मुख्य संरचनात्मक तथा अन्य विशेषताएं इस प्रकार से हैं। इस वर्ग के सदस्यों की थैलस संरचना में अत्यंत विविधता पाई जाती है। कुछ प्रमुख रूप निम्न प्रकार से हैं। तो हमने एल्गी के लिए दूसरा जो टॉपिक देखा था वो था थैलस ऑर्गेनाइजेशन या डाइवर्सिटी ऑफ थैलस की जो शैवाल है उनके अंदर जो थैलस पाया जाता है, सुकाय पाया जाता है, उसके अंदर विविधता पाई जाती है, उसमें विभिन्न प्रकार के थैलस दिखाई देते हैं आपको। तो हम ये देखें कि जो Chlorophyceae हैं या ग्रीन एल्गी है या हरित शैवाल है, उसके अंदर जो थैलस पाए जाते हैं उसमें क्या क्या विविधता पाई जाती है। तो इसमें हम देख सकते हैं कि विभिन्न प्रकार के थैलस देखे गए हैं। पहला है आपका एक कोशिकीय गतिशील रूप, यूनिसेलुलर मोटाइल फॉर्म, क्लेमाइडोमोनास और स्पेरियला। तो हम ये देख सकते हैं कि जो क्लेमाइडोमोनास है वो आप देखें कि डायग्राम के अगर अंदर बात करें तो बाइफ्लैजिलेटेड द्विकशाभिकी संरचना है और यूनिसेलुलर होती है। एक कोशिकीय अगतिशील रूप, हाँ, unicellular non motile form, Chlorella, Chlorococcum. तो ये कोकोइड या प्रोटोकोकोइड फॉर्म्स हैं, यूनिसेलुलर फॉर्म है और इसमें फ्लैजिला नहीं पाए जाते हैं, कशाभिकाएँ नहीं पाई जाती हैं। तो एग्जाम्पल के रूप में हम बात कर सकते हैं क्लोरेला और क्लोरोकोकम। और सिनोबियम हमने बात की थी कि जब एक कोशिकीय चल या अचल जो शैवाल होते हैं जब वो एग्रीगेट हो जाते हैं, एक्यूमुलेट हो जाते हैं, समूह समुच्चय बनाते हैं, तो वो कॉलोनी कहलाती हैं। और कॉलोनी और सिनोबियम में हमने अंतर भी देखे थे कि कॉलोनी और सिनोबियम में क्या-क्या अंतर पाए जाते हैं। तो सिनोबियम एक प्रकार की कॉलोनी है जिसका आकार, आकृति और परिमाप निश्चित होता है और जिसके अंदर कोशिकाओं की संख्या निश्चित होती है, उसके अंदर ध्रुवता निश्चित होती है, सेल डिवीजन नहीं पाया जाता है, केवल सेल के आकार में वृद्धि होती है और से, कोशिका से कोशिका के बीच में आपके साइटोप्लाज्मिक कनेक्शन या कोशिका द्रव्य अंतर संबंध पाए जाते हैं, तो सिनोबिया पाई जाती हैं। तो सिनोबियल फॉर्म्स हम देख सकते हैं, वॉलवॉक्स हैं, पेडिएस्ट्रम हैं। अब पॉल्मेलॉइड या पॉल्मेलाब रूप की बात करते हैं तो क्लेमाइडोमोनास हैं, टेट्रास्पोरा हैं, तो ये भी एक तरह से आप देख सकते हैं और डाइवर्सिफाइड थैलस हैं। और तंतुल रूप देखें, तंतुल शाखित के अंदर हम बात करें फिलामेंटस ब्रांच्ड तो क्लेडोफोरा है। अथवा अशाखित की बात करें, अशाखित तंतुल तो हम यूलोथ्रिक्स की बात बात कर सकते हैं, स्पायरोगायरा की बात कर सकते हैं। तो आप इसमें फिलामेंटस के अंदर दोनों बात देख देख सकते हैं कि ब्रांच्ड भी हो सकते हैं, शाखित भी हो सकते हैं और अनब्रांच्ड भी हो सकते हैं, अशाखित भी हो सकते हैं। विषम तंतु की, की बात देखें तो कोलियोकीट हैं आपके, और जिसमें हेट्रोट्राइकस नेचर पाई जाती है और श्यान तंत्र व ऊर्ध्व तंत्र दोनों अलग तंत्र पाए जाते हैं। स्टाइजियोक्लोनियम है, ये भी विषम तंतु की का उदाहरण है। और सबसे लास्ट में हम देखेंगे साइफनी, साइफोनिएशियस थैलस, तो ब्रायोप्सिस हैं, वोकेरिया हैं, कॉलेरपा हैं। तो इसके अंदर हम ये देख सकते हैं कि साइफनोमा और स्ट्रक्चर पाई जाती है, संरचना पाई जा सकती है। तो इस प्रकार से हम देख सकते हैं कि Chlorophyceae की या ग्रीन एल्गी के अंदर आप सात प्रकार के अलग अलग प्रकार के थैलस संरचनाएं देख सकते हैं।
कोशिका संरचना की बात करें, सेल स्ट्रक्चर की, तो यूकैरियोटिक होती है। और यूकैरियोटिक से तात्पर्य यह है कि इसके अंदर जो कोशिकांग होते हैं वो डबल मेम्ब्रेन बाउंड होते हैं, दोहरी झिल्ली युक्त होते हैं और केंद्रक जो होता है वो सुसंगठित होता है, उसमें केंद्रिक झिल्ली व केंद्रिका पाई जाती है। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि जो कोशिका संरचना वो यूकैरियोटिक प्रकार की होती है। कोशिका भित्ति सेलुलोज तथा पेक्टिन से बनी होती है, परंतु साइफोनेलिस गण में सेलुलोज के स्थान पर कैलोज पाया जाता है। कारा की कोशिका भित्ति में कैल्शियम कार्बोनेट अंतर्भरित या इम्प्रेग्नेट होता है। हम कारा को स्टोनवर्ड भी कहते हैं, जिसमें कैल्शियम कार्बोनेट का डिपोजिशन पाया जाता है। जीव द्रव्य एक पतली एवं अर्धपारगम्य झिल्ली से घिरा रहता है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन से बाउंड होता है और प्रोटोप्लाज्म। कोशिका के केंद्र में बड़ी आकुंचनशील रसदानी या कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल्स पाई जाती हैं और इसका संबंध कोशिका के रसाकर्षीय विनिमय ऑस्मोरेगुलेशन से होता है। रसदानी उपस्थित होने के कारण जीव द्रव्य कोशिका भित्ति कोशिका भित्ति के साथ एक पतली परत के रूप में रहता है। यह परत कोशिका धृति या प्राइमोर्डियल अट्रिकल कहलाती है। हरित शैवालों में अन्य यूकैरियोटिक कोशिकाओं की भांति माइटोकॉन्ड्रिया, गोल्जी राइबोसोम, अंतःप्रद्रव्यी जालिका, परिबद्ध प्लास्टिड आदि कोशिकांग पाए जाते हैं। इन शैवालों के प्रमुख वर्णक क्लोरोफिल ए एवं क्लोरोफिल ए हैं। इसके अतिरिक्त इसमें कैरोटीन व जेंथोफिल भी उपस्थित होते हैं। ये वर्णक क्लोरोप्लास्ट के अंदर सुसंगठित पटलिकाओं लेमिलीज में व्यवस्थित रहते हैं, जिन्हें थाइलाकोइड्स कहते हैं। Chlorophyceae वर्ग के शैवालों में क्लोरोप्लास्ट के आकार में अत्यंत विविधता पाई जाती है। अगर हम इन Chlorophyceae के अंदर देखें तो जो क्लोरोप्लास्ट हैं वो अलग अलग आकार के हमें मिलेंगे। ये प्यालेनुमा कप शेप्ड जैसे क्लेमाइडोमोनास में, में मिलता है। मेखलाकाल गर्डल शेप्ड की बात करें तो यूलोथ्रिक्स में मिलता है। और जालिकावत या रेटिकुलेट की बात करें तो क्लेडोफोरा के अंदर इडोगोनियम आदि में मिलेगा। भित्तीय या पेराइटल की बात करें तो जैसे ड्रेपनेलियोप्सिस हैं, कोलियोकीट हैं, इसके अंदर पेराइटल क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है। ताराकृत या स्टेलेट टाइप का जो क्लोरोप्लास्ट है वो आप देख सकते हैं जिग्नीमा के अंदर। स्पाइरल शेप्ड हैं वो आप देख सकते हैं स्पायरोगायरा के अंदर। और बिम्बाब या डिस्कोइड की बात करें तो वो आप देख सकते हैं वोकेरिया वकारा के अंदर। तो आकारों में काफ़ी विविधता पाई जाती है। सामान्यतः क्लोरोप्लास्ट में पायरिनॉइड उपस्थित होते हैं। पायरिनॉइड चारों ओर से स्टार्च द्वारा घिरा होता है। प्रगत वनस्पतियों की भांति हरित शैवालों में सुसंगठित केंद्रक पाया जाता है। प्राय प्रत्येक कोशिका में एक केंद्रक होता है, परंतु साइफोनेलिस तथा क्लेडोफोरेल्स ऑर्डर में संकोशिक दशा पाई जाती है। सिनोसिटिक कंडीशन उसको कहते हैं जिसमें हम ये देखें कि एक ही कोशिका के अंदर बहुत सारे केंद्रक इकट्ठे हो जाते हैं, उसको हम संकेंद्रिक या संकोशिक अवस्था कहते हैं।
कोशिका में केंद्र की स्थिति, आकार एवं आभाव में विविधता देखने को मिलती है। केंद्रिक एवं क्रोमोसोम केंद्र के कणिकामय अधात्री में निलंबित होते हैं, परंतु होते हैं। सामान्यतः प्रत्येक केंद्रक में एक केंद्रिक होती है, परंतु कॉन्जुगेल्स गण के सदस्यों में प्रत्येक केंद्रक में अनेक केंद्रिका या न्यूक्लियोलस पाई जाती हैं। तो ये काफ़ी स्पेसिफिक फीचर हैं कॉन्जुगेल्स ऑर्डर के अंदर कि इसमें न्यूक्लियोलस बहुत सारी पाई जाती हैं। इस वर्ग के कुछ अगति इस वर्ग के कुछ गतिशील वंशों में कोशिका के अग्रभाग में एक प्रकाश संवेदनशील लाल दृक बिंदु रेड आई स्पॉट अथवा स्टिग्मा पाया जाता है। संचित भोजन भोज्य पदार्थ की बात करें तो स्टार्च पाया जाता है जो एमाइलोज व एमाइलोपेक्टिन में विभेदित होता है। गतिशील काय कोशिकाओं, चल बीजाणुओं तथा अन्य जनन कोशिकाओं में प्राय दो, कभी कभार चार प्रतोद कशाभिकाएँ विप्लेस टाइप की कशाभिकाएँ पाई जाती हैं। परंतु ईडोगोनियस गण की चल कोशिकाओं में कशाभिकाओं का पुंज पाया जाता है। कशाभिकाएँ प्रारूपिक रूप प्रारूपिक रूप से नाइन प्लस टू कशाभिकाएँ संरचना देखने को मिलती हैं और नाइन पेरिफेरल फाइबर्स होते हैं और टू सेंट्रल फाइबर्स पाए जाते हैं। हरित शैवालों में जनन कायिक, अलैंगिक तथा लैंगिक विधियों से होता है। कायिक जनन कोशिका विभाजन तथा विखंडन द्वारा होता है। तो जो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन है वो सेल डिवीजन के द्वारा या फ्रेगमेंटेशन के द्वारा संपन्न होता है। अलैंगिक जनन विभिन्न प्रकार के बीजाणुओं के द्वारा होता है, जिसमें आप निश्चेष्ट बीजाणु एकाइनिट्स की बात कर सकते हैं, चल बीजाणु जूस्पोर और एप्लानोस्पोर अचल बीजाणु की बात कर सकते हैं। क्रूकोकेल्स ऑर्डर के कुछ वंशों को अपवाद स्वरूप छोड़कर से सभी हरित शैवालों में लैंगिक जनन पाया जाता है। लैंगिक प्रक्रम समयुग्मकी, असमयुग्मकी अथवा विषमयुग्मकी प्रकार का पाया जाता है। युग्माणु, जाइगोस्पोर तथा निषिक्तांड की निषिक्तांड अपने चारों ओर एक मोटी भित्ति का निर्माण कर सुप्त अवस्था में रहते हैं तथा अनुकूल वातावरण में अंकुरित होकर नए थैलस का निर्माण करते हैं। तो ये इसमें हम देख सकते हैं जाइगोस्पोर और ऊस्पोर की और जर्मिनेशन को देख सकते हैं। हरित शैवालों में युग्माणु अथवा निषिक्तांड का नए थैलस में विकास अनेक विधियों से होता है, अतः इनमें कई प्रकार के जीवन चक्र पाए जाते हैं। तो जो लाइफ साइकिल्स हैं वो डिफरेंट टाइप्स के आप देख सकते हैं। हैप्लोन्टिक लाइफ साइकिल है, डिप्लोन्टिक लाइफ साइकिल्स हैं, इस प्रकार के लाइफ साइकिल आप देख सकते हैं और हरित शैवालों के अंदर। ये कुछ डायग्राम है जिसमें आप देख सकते हैं कि जो ए डायग्राम है आपके वो आपका क्लेमाइडोमोनास है, जिसमें आप देख सकते हैं एक कोशिकीय संरचना है और जिसके अंदर आप देखें कि दो फ्लैजिला है इसके अंदर आपको दिखाई दे रहे हैं। और ये यहाँ पर पायरिनॉइड है या केंद्रक है और ये जो आपको कप शेप्ड जो स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है वो इसका क्लोरोप्लास्ट है। और इसके अंदर आप देख सकते हैं दो कंट्रोटाइल वैक्यूल्स हैं नीचे, जस्ट देख सकते हैं जो बेसल ग्रेन्यूल्स हैं या आधार कणिका है उसके नीचे। बी डायग्राम आपका क्लोरेला का है, जो अगतिशील एक कोशिकीय हरित शैवाल है और क्लेमाइडोमोनास गत, एक कोशिकीय गतिशील हरित शैवाल है। सी डायग्राम आपका सिनोबियल फॉर्म्स हैं और जो वॉलवॉक्स का है, आप देख सकते हैं इसमें एक जो कोशिका है वो सिंगल जो कोशिका है वो क्लेमाइडोमोनास के इक्वल होती है। जो क्लेमाइडोमोनास की संरचना के अंदर जो कोशिकांग पाए जाते हैं या संरचना पाई जाती है वैसी की वैसी संरचना वॉलवॉक्स की एक कोशिका में पाई जाती है। तो वॉलवॉक्स में आप देख सकते हैं कि स्फेरिकल संरचना है और एक बॉल लाइक स्ट्रक्चर है जिसमें सारी कोशिकाएं एक श्लेष्म के अंदर या मिसलेज में एम्बेडेड रहती हैं। फिर ये डायग्राम देख सकते हैं, डी डायग्राम आपका कॉलरप्पा का है और जिसमें आप साइफोनेशियस थैलस देख सकते हैं। ई के अंदर आप देखें स्पायरोगायरा है, तो इसमें देखें स्पाइरल शेप्ड क्लोरोप्लास्ट आपको दिखाई दे रहा है। एफ डायग्राम आपका क्लेडोफोरा है, जिसमें आप देख सकते हैं true branching, dichotomously true branching देख सकते हैं। जो जी डायग्राम है वो आपका अलवा का है और ये सीडोपैरेन्काइमेटस थैलस टाइप का है, आभासी मृदुतकी प्रकार का थैलस दिखाई देता है आपको, और पैरेन्काइमेटस टाइप का थैलस है। मृदुतकीय जो थैलस संगठन है, तो हम जब भूरे शैवालों की बात करते हैं तो पैरेन्काइमेटस थैलस या मृदुतकीय जो सुकाय हैं वो सामान्य रूप से पाए जाते हैं, लेकिन हरित शैवालों के अंदर ये काफ़ी विकसित अवस्था में मिलते हैं और विकसित अवस्था कहा जा सकता है। और फियोफाइसी के अंदर या रोडोफाइसी के अंदर देखें तो ये सामान्य प्रकार हैं। तो आप ये देखें कि ये जो जी है वो अल्वा का है और ये पैरेन्काइमेटस थैलस है। एच जो डायग्राम है वो एंटेरोमॉर्फा का है और जो आई डायग्राम है वो डेपनेलियोप्सिस का है, जो हेटेरोट्राइकस नेचर पाई जाती है, जिसमें जो ऊर्ध्व तंत्र है डेपनेलियोप्सिस के अंदर और डेपनेलिया के अंदर जो काफ़ी विकसित होता है।
ये तो Chlorophyceae के सामान्य लक्षण हो गए। उसके बाद हम Chlorophyceae के वर्गीकरण की बात करें, क्लासिफिकेशन ऑफ Chlorophyceae की बात करें, फ्रिस 1935 ने आकारिकी तथा जननांगों के आधार पर Chlorophyceae को निम्नलिखित नौ गणों में विभक्त किया, जिसके बारे में हमने फ्रिस के क्लासिफिकेशन में चर्चा की थी कि इसमें नौ जो ऑर्डर दिए गए हैं वो हैं वॉल्वोकेल्स, जिसका मेंबर था वॉल्वॉक्स, क्लोरोकोकेल्स जिसका मेंबर है आपका क्लोरेला, यूलोट्राइकेल्स जिसका मेंबर है आपका यूलोथ्रिक्स, क्लेडोफोरेल्स का क्लेडोफोरा, कीटोफोरेल्स का कीटोफोरा, इडोगोनियंस का इडोगोनियम, कॉन्जुगेल्स का आपका स्पायरोगायरा जिग्निमा, साइफोनेल्स का आपके और बोट्राइडियम, वोकेरिया, कारेल्स का एग्जाम्पल आपका कारा। तो इस तरह से हमें जो फ्रिस के जो क्लासिफिकेशन है उसमें नौ ऑर्डर दिए गए थे। स्मिथ 1955 ने डिवीजन क्लोरोफाइटा को दो वर्गों Chlorophyceae तथा Charophyceae में विभक्त किया। तो यहाँ पर हम देखें कि जो कैरल्स ऑर्डर है उसको अपग्रेड कर दिया और Chlorophyceae या Charophyceae एक वर्ग का निर्माण किया। तो दो वर्ग बनाए गए, क्लोरोफाइटा डिवीजन का दर्जा दे दिया गया और उसके अंदर दो क्लासेस की बात की गई, Chlorophyceae एंड कैरोफाइटिक Charophyceae में विभक्त किया गया। उन्होंने Chlorophyceae वर्ग में बारह गण तथा Charophyceae में केवल एक गण रखा। मैकलिन एवं कुक, मैकलिन एंड कुक की बात करें 1956 ने Chlorophyceae को निम्नलिखित आठ गणों में विभक्त किया, वॉल्वोकेल्स, क्लोरोकोकेल्स, कीटोफोरेल्स, यूलोट्राइकेल्स, ईडोगोनियल्स, कॉन्जुगेल्स, साइफोनेल्स और साइफोनोक्लेडियल्स। इन्होंने कैरेल्स गण को एक अलग डिवीजन कैरोफाइटा के अंदर रखा। इस डिवीजन के शैवाल तथा ब्रायोफाइटा में परस्पर समानता के आधार पर उन्होंने इसे थैलोफाइटा तथा ब्रायोफाइटा के बीच में रखा। तो यहाँ पर थैलोफाइटा एवं ब्रायोफाइटा के बीच में कनेक्टिव लिंक के रूप में रखा गया कैरोफाइटा के अंदर, क्योंकि इसमें शैवाल तथा ब्रायोफाइटा दोनों के लक्षण पाए जाते हैं। हाँ, दूसरे वर्ग की बात करें, हाँ, पहले जैसे हमने बात की Chlorophyceae ग्रीन एल्गी हरित शैवालों की, इसी तरीके से जो दूसरा वर्ग है हमारे पास वो है Charophyceae या कारोफाइसी। और इसमें जो मुख्य लक्षण है वो हम देख सकते हैं कि थैलस बहुकोशिक एवं बड़ा होता है। तो थैलस प्रकार में हम ये भी देख सकते हैं कि जो Charophyceae हैं, हाँ, उसमें आप देखें कि जो थैलस हैं वो आपका काफ़ी बड़ा होता है और मल्टी सेलर होता है। इक्विसीटोइड टाइप का थैलस पाया जाता है। इक्विसीटम के समान उसके अंदर भी पर्व एवं पर्व संधियाँ पाई जाती हैं।
अलैंगिक बीजाणु अनुपस्थित होते हैं, जो आपको ब्रायोफाइटा के अंदर दिखाई देते हैं कि अलैंगिक स्पोर्स या अलैंगिक जनन नहीं पाया जाता है, तो अलैंगिक बीजाणु अनुपस्थित होते हैं। तो इसी कारण से मैकलिन और कुक ने जो काराफाइसी है उसको काराफाइटा मानते हुए डिवीजन काराफाइटा को ब्रायोफाइटा, थैलोफाइटा और ब्रायोफाइटा के बीच की योजक कड़ी के रूप में बताया था। लैंगिक जननांग जटिल प्रकार के होते हैं और आप देखें कि इसके अंदर जो न्यूक्यूल है वो मादा जननांग होते हैं और ग्लोब्यूल इसके अंदर नर जननांग होते हैं। वो जो राउंडेड स्ट्रक्चर या गोलाकार संरचना पाई जाती है। प्रोटोनीमा का निर्माण होता है और प्रोटोनीमा का निर्माण आप ये देखें कि प्रोटोनीमा ब्रायोफाइट्स के अंदर देखे गए हैं बनते हुए, तो ये ब्रायोफाइटा से काफ़ी समानताएं प्रदर्शित करते हैं Chlorophyceae. Chlorophyceae वर्ग में केवल एक गण कारेल्स हैं। प्रमुख उदाहरण उनके कारा व नाइटेला हैं। गण कैरेल्स के अगर हम लक्षणों की बात करें तो इस गण में अत्यधिक विशिष्ट शैवाल सम्मिलित हैं तथा स्टोनवर्ट कहलाते हैं। जैसे मैंने पहले ही बताया आपको कि कैल्शियम कार्बोनेट के इसमें डिपोजिशन पाया जाता है, इसलिए इसको हम स्टोनवर्ट कहते हैं, क्योंकि इनकी सतह पर कैल्शियम कार्बोनेट का निक्षेपण पाया जाता है जिससे वह खुरदरी प्रतीत होती है। सुकाय प्राय दीर्घकाय मैक्रोस्कोपिक तथा मूलाभासों व ऊर्ध्वशाखित अक्ष में विभेदित होता है। तो इसकी संरचना में हम इस चीज़ को देख सकते हैं। मूलाभास बहुकोशिक होते हैं, मल्टीसेलुलर होते हैं, एक पंक्तिक व शाखित होते हैं, ब्रांच्ड होते हैं। मुख्य अक्ष पर व पर संधियों में विभेदित होता है। पर संधि पर दो प्रकार की शाखाएं क्रमशः सीमित वृद्धि तथा असीमित वृद्धि वाली शाखाएं उपस्थित होती हैं। कायिक जनन के लिए विशिष्ट रूपांतरित संरचनाएं बनती है, परंतु अलैंगिक जनन अनुपस्थित होता है। लैंगिक जनन जटिल तथा प्रगत विषम युग्म की प्रकार का पाया जाता है। लैंगिक जननांग बंद या आवरण द्वारा परिबद्ध व स्थूलदर्शी मैक्रोस्कोपिक होते हैं। निषिक्तांड के अंकुरण से प्राथमिक तंतु प्रोटोनीमा का निर्माण होता है। तो इस प्रकार से हम देख सकते हैं कि इसके लक्षण काफ़ी हद तक ब्रायोफाइटा से संबंधित हैं। कुल कैरेसी, फ्रिश ने इस गण में केवल एक कुल कैरेसी को सम्मिलित किया गया है। कुल के अभिलक्षणिक गुण या कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स या लाक्षणिक गुण गण के लक्षणों के समान ही है। कारा व नाइटेला इस कुल के प्रमुख सदस्य हैं। आ, ये डायग्राम देख सकते हैं आप, कारा का डायग्राम है, हाँ, जिसमें आप ये देखें कि ये मुख्य अक्ष है इसके अंदर, और जो नोड और इंटरनोड, ये जो हम ये कह सकते हैं पर्व संधियाँ हैं, बीच का पर्व है। तो जो मुख्य अक्ष हैं वो शाखित शाखित भी हैं और पर्व और पर संधियों में विभाजित भी हैं। नीचे की ओर हम देख सकते हैं मूलाभास पाए जाते हैं, राइजोइड्स पाए जाते हैं। इस मुख्य अक्ष पे हम ये देख सकते हैं कि दो प्रकार की शाखाएं पाई जाती हैं आपके, और या हम कहें दो प्रकार के प्ररूप पाए जाते हैं। और पहला है आपके ब्रांचेज ऑफ अनलिमिटेड ग्रोथ ये वाली हैं जो मुख्य अक्ष के समान ही पर्व और पर्व संधियों में विभेदित हैं और जिसके ऊपर आप देख सकते हैं ब्रांचेज ऑफ लिमिटेड ग्रोथ भी पाई जाती हैं। और दूसरे प्रकार की जो ब्रांचेज है जो पर्व संधियों से ही पाई जाती हैं। तो दोनों प्रकार की जो ब्रांचेज या शाखाएँ हैं वो पर्व संधियों से निकलती हैं, चाहे वो ब्रांच ऑफ अनलिमिटेड ग्रोथ असीमित वृद्धि वाली शाखाएँ हो या चाहे वो ब्रांच ऑफ लिमिटेड ग्रोथ या सीमित वृद्धि वाली शाखाएँ हो। इन सीमित वृद्धि वाली शाखाओं को हम प्राइमरी लेटरल्स भी कहते हैं। इस डायग्राम में देख सकते हैं, ये जो एक डायग्राम दिखा रखा है आपको, ये प्राइमरी लेटरल का डायग्राम है और जिसको हमने पर्व संधि पे दिखाया गया था। इस पर्व संधि के ऊपर आप ये देख सकते हैं कि ये भी आपको जो प्राइमरी लेटरल्स हैं वो नोड्स और इंटरनोड्स के अंदर डिवाइडेड दिखाई देगा, विभेदित दिखाई देगा। और इसमें आप ये देख सकते हैं कि जो इंटरनोड हैं वो दो प्रकार के तंतुओं से मिलकर बना होता है, कॉर्टिकल फिलामेंट से, जिसमें आप ये देखें कि पर्वसंधि से नीचे उतरने वाले डिसेंडिंग कॉर्टिकेटिंग फिलामेंट और पर्वसंधि से ऊपर जाने वाले एसेंडिंग कॉर्टिकेटिंग फिलामेंट। तो दो प्रकार के वल्कुटीय तंतुओं द्वारा या कॉर्टिकल तंतुओं द्वारा बना होता है ये आपका पर्व इंटरनोड, डिसेंडिंग कॉर्टिकेटिंग फिलामेंट और एसेंडिंग कॉर्टिकेटिंग फिलामेंट। इसके अलावा जो प्राइमरी लेटरल्स हैं, प्राथमिक पार्श्व हैं, उसके ऊपर आप ये देखें ये सेकेंडरी लेटरल्स पाए जाते हैं, द्वितीयक पार्श्व पाए जाते हैं, या हम इसको स्टिप्यूल्स भी कह सकते हैं। और यहाँ पर हम देखें इस सेकेंडरी लेटरल्स के कक्ष में आप देखें कि स्ट्रक्चर पाई जा रही है जो पाइनएप्पल के समान दिखाई दे रही है। ये कहलाती हैं आपके न्यूक्लियल जो मादा जननांग है। और इसकी जस्ट नीचे आप देखें गोलाकार या राउंडेड या गोल संरचना पाई जाती है जो ग्लोब्यूल है, जिसको हम कहते हैं कि ये है इसका नर जननांग। तो इस प्रकार से हम इसकी संरचना देख सकते हैं। और इस डायग्राम में अच्छी तरह से देख सकते हैं आप कि जो ये मेन एक्सेस है आपका, ये मेन एक्सेस, और इसके अंदर ये आपके पर्व संधि है और इसके ऊपर आप सेकेंडरी लेटरल्स या स्टिपुलोइड्स की बात कर सकते हैं। तो आप ये देखें कि प्राइमरी लेटरल्स और इसके अलावा सेकेंडरी लेटरल्स आपको दिखाई देते हैं।
तो इस तरह से हम डायग्रामेटिक रूप से इसको प्रेजेंट कर सकते हैं। ये देख सकते हैं आप जो मैंने आपसे बात की थी कि डिसेंडिंग कॉर्टिकेटिंग या कॉर्टिकल फिलामेंट से जो नीचे उतर रहे हैं और असेंडिंग कॉर्टिकल फिलामेंट जो कि आपको परसंधि में ऊपर परसंधि में ऊपर जाते हुए दिखाई देते हैं। और तो इस प्रकार से दोनों तंतुओं के द्वारा असेंडिंग और डिसेंडिंग, डिसेंडिंग और असेंडिंग के द्वारा इस पर्व या इंटरनोड का निर्माण होता है। Thank you, धन्यवाद। तो ये आपके topic general characters and life history of class Chlorophyceae and Charophyceae या कारोफाइसी था, जिसमें हमने Chlorophyceae तथा कारोफाइसी के विभिन्न सामान्य लक्षणों के बारे में बात की और उसके वर्गीकरण की बात की, उसमें पाए जाने वाले विभिन्न प्रकार के सदस्यों के आवास के बारे में, उसके थैलस संगठन के बारे में, उसमें पाए जाने वाले विभिन्न प्रकार के जनन के बारे में हमने बात की।